नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल GS Planet पर current affairs की सीरीज़ में। आज हम लोग 30 December से 1 जनवरी तक के खबरों को देखेंगे जो वहाँ से प्रश्न बन सकते हैं इस एग्जामिनेशन में। एक एक करके देखते हैं विद डिटेल्ड न्यूज़ एनालिसिस। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व का पहला डुअल मोड व्हीकल यानी रोल रेल व सड़क दोनों मार्ग, ये मार्च नहीं है, ये मार्ग में चलायमान जो है प्रारंभ करने वाला देश कौन सा है? Which is the first country to introduce dual mode vehicle. Dual mode vehicle ऐसा एक नया क्रांतिकारी वाहन बना है जो कि रेल में भी चलेगा और सड़क पे भी चलेगा, यानी उसके जो व्हील होंगे उसमें रबर के टायर भी होंगे और साथ ही साथ वो रिवर्सिबल होगा। रिवर्सिबल का मतलब क्या कि ये जो है वो टायर जो है वो रिप्लेस भी हो जाएगा व्हील पर, आयरन व्हील पर। तो आयरन व्हील जब होगा तो वो पटरी पर चलेगा, उसके बाद रबर व्हील जब होगा तो वो सड़क पे चलेगा। तो दोनों पर्पस सॉल्व करेगा। तो इस तरह का पहला वाहन बनाने का काम किसने किया है? जापान ने किया। किसने किया है? जापान। आपको पता है जापान, चाइना, कोरिया ये सब टेक्नोलॉजी में बहुत आगे हैं, ठीक है। ऐसे कार, कार, क्रांतिकारी कारनामे करते रहते हैं, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल ये हो गया है जो है कि ये लॉन्च कर दिया गया है। कुछ दिन बाद जो है ये पूरे विश्व में फैलेगा। फिर उसके बाद किसी देश के जो है तथाकथित जो लोग होंगे अपने अपने धार्मिक किताबों को निकालेंगे और कहेंगे ये देखिए ये तो पहले से ही हमारे उसमें रहा था, हमारे किताबों में था इसका वर्णन, जापान ने तो अभी लॉन्च किया है। ये सब फालतू की बातें हो जाती है। जब लॉन्च होता है तो उसके बाद ये सारे के सारे अपनी किताबों में ढूंढते हैं। पहले ही ढूंढ के बना लो ना, तो फिर वो काम आप, आप कर लोगे स्वयं। फिलहाल ये सब अलग बात है। तो जापान ने जो है ये इस तरह का जो है कारनामा किया है, उनको बहुत बहुत बधाई है, ठीक है। Japan introduce world's first dual mode vehicle that can run on roads and tracks. ध्यान दीजिए, रोड्स एंड ट्रैक्स दोनों भी काम करेगा। देखिए ये बना हुआ है, ठीक है, ये ट्रैक भी है यहाँ पर और जो है क्या कहते हैं कि और उस पर जो है यही सेम चीज़ यहाँ पर भी चलेगा। तो ये हंड्रेड किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार होगी, सड़क और रेल दोनों पर चल सकेगा। क्लियर है। ज़्यादा अभी ये मल्टी जो है मॉडल जो ये बना हुआ है इसमें ज़्यादा पैसेंजर को ये कैरी नहीं कर पाएगा, लेकिन शुरुआत अच्छी है। आगे इस पर और ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरह के लैंड कम हो रहे हैं और ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरतें बढ़ रही हैं, इस तरह के क्रांतिकारी कदम निश्चित तौर पर समाज को फ़ायदा पहुँचाएंगे, ठीक है। आगे देखते हैं जापान के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। जापान के बारे में देखिए, जापान एशिया का एक प्रमुख देश है। अगर हम बात करें तो एशिया का सबसे पूर्वी देश है, इससे पूरब कोई देश है नहीं, ठीक है। इसकी जो प्राइम मिनिस्टर है, एक मिनट, पीएम रह गए, पीएम है फ्यूमियो किशिदा। फ्यूमियो किशिदा ये अक्टूबर में ये प्राइम मिनिस्टर बने थे। इसकी कैपिटल है टोक्यो। यहाँ की एक प्रमुख ज्वालामुखी है जिसका नाम है फ्यूजियामा, जो कि एक डॉर्मेंट यानी सुसुप्त ज्वालामुखी है। सुसुप्त ज्वालामुखी जिसके लावा, जिससे लावा कभी-कभी बाहर निकलते हैं, ठीक है। लावा का उद्भेदन यानी इरप्शन ऑफ लावा जो होगा वो कभी-कभी होगा, टेम्पररी होगा, ठीक है, बता के नहीं आएगा कि आज हम फटेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। एक एक्टिव वोल्केनो होते हैं जहाँ से लगातार लावा निकलता रहता है, तो इस तरह का नहीं है। तो डॉर्मेंट वाले ज़्यादा खतरनाक होते हैं क्योंकि बिन बुलाए मेहमान होते हैं, कभी भी आज प्रकट हो जाते हैं। करेंसी यहाँ की महत्वपूर्ण है येन, येन इस यहाँ की प्रमुख करेंसी है। तो ये जापान के बारे में कुछ बेसिक है, आपके बारे में पता, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। इसके अलावा पूरी दुनिया में मछली उत्पादन में अगर हम बात करें, मछली के उत्पादन में जापान नंबर दो पे है, ठीक है, नंबर दो पर मछली के उत्पादन पे है। If we talk about ocean marine, marine fishes की बात करें, इंटरनल नहीं मरीन यानी समुद्री मत्स्यन की बात करें तब, ठीक, पहले चाइना। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं आज का, निम्नलिखित में से किसे साहित्य अकादमी का युवा पुरस्कार दिया गया? ये 2021 वर्ष के लिए बात की जा रही है। Who of the following has been given Yuva Puraskar for Sahitya Akademi, ठीक है, this year. देखिए साहित्य अकादमी एक प्रतिष्ठित साहित्य के क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है। एक ज्ञानपीठ पुरस्कार होता है और एक साहित्य अकादमी, ठीक है। ज्ञानपीठ पुरस्कार को मैंने लास्ट वीडियो में कवर किया था, तो इस बार साहित्य अकादमी का अवार्ड दिया गया, वो देखिए। इसमें दो कैटेगरी होती है, एक होता है युवा पुरस्कार और एक होता है बाल साहित्य पुरस्कार। बाल साहित्य मतलब बच्चों के संदर्भ में लिखा जाने वाला जो होता है कैटेगरी, और दूसरा है युवा, युवा के संदर्भ में। तो मेघा मजूमदार जी को मिला है युवा पुरस्कार। इसके अलावा जो है बहुत और भी लोगों को मिला है। तो इनका नाम जो न्यूज़पेपर में बिग एंड बोल्ड लेटर में छपा हुआ था, तो एग्जामिनर की नज़र यहीं पर जानी चाहिए, बाकी और भी लोगों को मिला है। तो मेघा मजूमदार नाम याद रखिएगा, साहित्य पुरस्कार इसको इनको दिया गया है 2021 में, और कौन से कैटेगरी में? युवा पुरस्कार कैटेगरी में, ठीक है। ये इसी से मिलता जुलता एक और क्वेश्चन यहीं पर साइड में देखिए, वर्ष 2021 का बाल साहित्य पुरस्कार ये किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है अनीता वच वछरजनी, ठीक है। थोड़ा सा टाइटल में हो सकता है मुझसे गलती हो तो I am sorry for that, but Anita Vachhrajani ji को बाल पुरस्कार दिया गया है। देख लेते हैं न्यूज़, ये देखिए, Sahitya Akademi announces winner of Bal Sahitya Puraskar and Yuva Puraskar 2021। कुल 22 लोगों को ये अवार्ड दिया गया है। आप देख लीजिए, इसमें बहुत सारे लोगों को दिया गया है। जो है इंपॉर्टेंट ये है कि जो आपको युवा पुरस्कार दिया गया इस बार राजस्थानी भाषा में नहीं दिया गया, ठीक है। बीस भा, बीस भारतीय भाषाओं में ये पुरस्कार दिया जाता है। कितने? 20 भारतीय भाषाओं में ये पुरस्कार दिया जाता है। क्लियर है? तो इस बार राजस्थानी भाषा के लिए कोई पुरस्कार नहीं दिया गया है, ये थोड़ा सा आश्चर्यजनक था, तो एग्जाम में ये शायद पूछ ले, ठीक है। और बाकी आपको अनीता वचरानी जी को मिला है, और अमृता शेर गिल नाम का इनका जो और बायोग्राफी थी उसके बारे में इनको ये पुरस्कार दिया गया है। इसके अलावा और भी बहुत सारे लोगों को ये पुरस्कार दिया गया है। आप चाहें तो एक निगाह मार सकते हैं, हालांकि इतना डिटेल में आप पढ़ नहीं पाओगे, पूछ, पूछ सकता है डिटेल में, अगर आप डेटा को होल्ड कर पाएँ तो आपके लिए सही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला अगला क्वेश्चन पुट अप करते हैं।
चौथा क्वेश्चन है कि हाल ही में Bina Panki multi multi product pipeline परियोजना का उद्घाटन किया गया है। यह कितना किलोमीटर लंबा है? What is the length of Bina Panki multi product pipeline project recently inaugurated by PM? प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया है। और जब भी मोदी जी इस तरह का उद्घाटन करते हैं, हालांकि चुनाव का टाइम है, ठीक है, काम तो करते ही रहते हैं, अठारह अठारह घंटे काम करते हैं मोदी जी, ठीक है, तो कुछ ना कुछ तो होबे करेगा। तो जो भी होगा आपके लिए एग्जाम, एग्जाम में क्वेश्चन बन जाएगा। बीना पंकी एक multi multi product pipeline project है। पाइपलाइन का मतलब आप समझते हो जहाँ से गैस भी जाएगी और बाकी और भी जो मल्टी प्रोडक्ट है, मल्टी प्रोडक्ट मतलब कई सारी चीज़ें ट्रांसपोर्ट हो सकेंगी। बीना जो कि मध्य प्रदेश में है और पनकी जो कि कानपुर में जो है एक इंडस्ट्रियल इलाका है, तो दोनों को कनेक्ट करने के लिए ये पाइपलाइन जोड़ा जा रहा है, तो उसको जो है लॉन्च किया गया है। तो इसकी लेंथ आपसे पूछ सकता है, पूछ सकता है, तो इसकी लेंथ है 356 किलोमीटर। कितनी है? 356 किलोमीटर है। आइए देखते हैं। तो इसके अलावा कानपुर में मेट्रो का भी उद्घाटन किया गया है। तो एग्जाम में ये भी पूछ सकता है कि रिसेंटली किस, किस स्थान पर मेट्रो का उद्घाटन किया गया। तो मोदी जी ने वहाँ पर एक लाख की भीड़ की भीड़ को संबोधित किया था और उनको बताया था देखिए मेट्रो खोल दिया गया, बीना पनकी परियोजना का भी उद्घाटन किया गया, बहुत सारी काम हो रहे हैं सरकार द्वारा, ये मूर्ख बना रहे हैं, क्या बताया जाए। रात में रात में संबोधित करेंगे मुख्यमंत्रियों को, भैया हमें भीड़ नहीं इकट्ठा करना है, सोशल डिस्टेंसिंग पर नियम का पालन कराना, और दोपहरे जाके जो है ये रैली कर देते हैं एक एक लाख लोगों की। हम लोगों को पागल समझ, समझ रखा है लोगों ने, लेकिन क्या करें, देश ऐसे ही चलता है। आप लोग भी ऐसे ही इंजॉय करते रहिए, देखते रहिए, कोरोना बढ़, बढ़ ही रहा है, अपना ध्यान रखिए, बाकी सरकार तो रैली कर पाए करेगी, ठीक है। आज हम मुद्दे से भटक रहे हैं ना, ठीक है, कोई बात नहीं, दिल में कड़वाहट है, क्या करें, ये सब देखते तो क्रोध आता है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, आगे का क्वेश्चन देखते हैं। ये लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों राज्य के जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि मध्य प्रदेश और राज यूपी को कनेक्ट करने का ये पाइपलाइन प्रोजेक्ट है। अगला क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन आज का, कि शैक्षिक शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी Atal ranking of institution on innovation achievement 2021 में किस संस्था ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। एक तो शिक्षा मंत्रालय बहुत सारे रैंकिंग जारी करता है, एनआईआरएफ उसमें national institute for ranking framework है, एक वो रैंकिंग है, और ये कि इनोवेशन, ध्यान दीजिए ये इनोवेशन पर रैंकिंग है। इनोवेशन अचीवमेंट का मतलब होता है, इनोवेशन का सीधा सीधा देसी भाषा में बोले तो इनोवेशन का मतलब होता है नयापन, नए थॉट्स, न्यू आइडियाज़। तो जो न्यू आइडियाज़ को प्रमोट करने के में कौन सा संस्था नंबर वन है ये आपको बताना है। तो ये आईआईटी मद्रास जो है, यानी कि आईआईटी मद्रास उसने टॉप किया है, बाकी ये लोग भी उसमें शीर्ष स्थान प्राप्त किए, बट आईआईटी मद्रास लगातार तीसरे वर्ष जो है ये रैंकिंग हासिल किया है, इसने टॉप रैंक हासिल किया है। शिक्षा मंत्रालय ने जारी किया अटल रैंकिंग, आईआईटी मद्रास फिर से अव्वल, फिर से अव्वल। इसके अलावा अलग-अलग कैटेगरी में अवार्ड दिया गया, जैसे कि डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी, देखिए डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी का मतलब होता है वो फुल्ली यूनिवर्सिटी नहीं होता, यूनिवर्सिटी की तरह होता है। तो यूनिवर्सिटी की तरह अगर उसकी बात करें तो पंजाब यूनिवर्सिटी को ने टॉप किया जो कि चंडीगढ़ में है। इसके अलावा अगर हम बात करें engineering college, best engineering college किसे बोला गया है, college of engineering in Pune, इसको जो है अवार्ड दिया गया है, ठीक है। उसके बाद Kalinga institute of industrial technology, इसको इसने कौन से कैटेगरी में टॉप किया है, यूनिवर्सिटी कैटेगरी में टॉप किया, प्राइवेट यूनिवर्सिटी के कैटेगरी। तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी की कैटेगरी आएगी तो कलिंगा उड़ीसा में है, ठीक है। इंजीनियरिंग कॉलेज की कैटेगरी में आएगा तो आपका आएगा पुणे इंजीनियरिंग कॉलेज। और ओवरऑल कैटेगरी में किसने लॉन्च मतलब टॉप किया है, वो आईआईटी मद्रास, ठीक है। इसके अलावा ओपन यूनिवर्सिटी, यानी कि ओपन का मतलब होता है पत्राचार, यानी प्राइवेट जो तरीके से, यानी कि दूरस्थ, उसको क्या बोलते हैं, हाँ दूरस्थ को क्या बोलते हैं, रिमोट एजुकेशन। रिमोट मतलब फॉर्म भर दीजिए, एग्जाम दीजिए, बस, रेगुलर नहीं है, ये कॉरेस्पॉन्डेंस है। तो कॉरेस्पॉन्डेंस में Indira Gandhi national open university Delhi ने टॉप किया, ठीक है, इग्नू जिसे शॉर्ट में बोलते हैं। मैंने भी एमए अपना प्रोग्राम यहीं से किया था, ठीक है। ज़्यादातर वर्किंग लोग यहाँ से अपना जो है फॉर्मल एजुकेशन ग्रहण करते हैं। तो ओपन यूनिवर्सिटी में इग्नू, ठीक है, बेस्ट जो है इंस्टीट्यूट में अगर हम बात करें तो वो आईआईटी मद्रास, ठीक है। इंजीनियरिंग कॉलेज की बात करें प्राइवेट कैटेगरी में, तो प्राइवेट कैटेगरी में कॉलेज की बात करें तो यूनिवर्सिटी की बात करें तो Kalinga institute of industrial technology. तो ये आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। छठा क्वेश्चन आज का, हाल ही में किस देश को न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी जिसे ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है का नया सदस्य बनाया गया है? आपको याद होना चाहिए सितंबर महीने में जो है ती, तीन नए देशों को इसका मेंबर बनाया गया था। एक बांग्लादेश था, ठीक है, एक उरुग्वे था, और एक आपको कमेंट करके बताना है कि तीसरा कौन सा देश था जिसको जो है इसमें जोड़ा गया था, ठीक है। प्लीज़ कमेंट कमेंट करिएगा जरूर। बांग्लादेश, उरुग्वे और तीसरा एक और देश था। अभी चौथा एक और देश जो है जुड़ा है इससे न्यू डेवलपमेंट बैंक से, वो आपको बताना है। देखिए इजिप्ट, इजिप्ट यानी कि हिंदी में बोलते हैं मिस्र, ठीक है, मिस्र जो देश है, इजिप्ट जो कंट्री है, उसको एक नया मेंबर बनाया गया। तो इस तरह से पांच पहले से जो फाउंडर मेंबर थे, फाउंडर मेंबर जो पहले से ही मेंबर हुआ करते थे, ठीक है, और क्या कहते हैं कि देखिए यहाँ पे लिखा ही है, आप क्या कमेंट करोगे, यूएई, बांग्लादेश और उरुग्वे ये सितंबर महीने में नए सदस्य बने थे, और अभी किसको बनाया गया, इजिप्ट को बनाया गया, ठीक है। ब्रिक्स बैंक की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। ब्रिक्स बैंक 2015 में इसे लॉन्च किया गया था, ठीक है। ब्रिक्स बैंक की बात करते हैं, ब्रिक्स संस्था नहीं, ब्रिक देखिए, ब्रिक अगर बात करें, पीछे देखिए, पीछे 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 पीछे, यस, देखिए ये क्या है, पांच दु, दुनिया की जो सबसे उभरती हुई अर्थव्यवस्था है जिसमें चाइना है, ब्राज़ील है, अच्छा साउथ अफ्रीका है, मुझे दिखाई नहीं दे रहा था, साउथ अफ्रीका है, ब्राज़ील है, इंडिया है और रशिया है। ये पांच देशों को मिलाकर एक जो है मल्टीलेटरल ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है, जिसका काम होगा पूरी दुनिया में विकास कैसे आगे बढ़ाया जाए, उसके एजेंडा तय करना, साथ ही साथ उस एजेंडा का लाभ लेना, इस तरह से जो है काम करती है। 2006 में ब्रिक्स का गठन किया गया था as an as an organisation organisation के रूप में इसे सेटअप किया गया 2006 में। इसकी पहली बैठक कब हुई थी? 2009 में। याद रखिएगा, सेटअप जब पूछा जाएगा तो 2006, पहली बैठक 2009, 2009 में रशिया में हुई थी पहली बैठक। तब से क्या हो रहा है, प्रत्येक वर्ष ये जो है बैठक करते हैं एक दूसरे के देश में। जैसे इस बार जो है इंडिया ने होस्ट किया था, अगली बार जो है किसने किया करना होगा, देखिए ऐसे अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर से चलता है, अगली बार चाइना में होगा, ठीक है, फिर उसके बाद साउथ अफ्रीका, फिर ब्राज़ील, फिर रशिया, फिर इंडिया, इस तरह से रोटेट होता रहता है। फिर इन पांचों देशों ने मिलकर 2015 में अपना एक बैंक बनाया, यूनाइटेड नेशन के जो बैंक हैं वर्ल्ड बैंक, उसके समकक्ष, उसके कंटेम्प्रेरी एक बैंक बनाया जिसे बोला गया न्यू डेवलपमेंट बैंक, या इसे ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है। तो शुरुआत में यही पांच मेंबर थे, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे ये अपने मेंबर्स की संख्या बढ़ा रहा, तो अभी कितने मेंबर हो गए हैं टोटल? नौ। तीन मेंबर बढ़े थे सितंबर में और एक मेंबर अभी बढ़ाया गया है, कौन? इजिप्ट, ठीक है। अब ये इजिप्ट क्या है देख लेते हैं। इजिप्ट यानी कि मिस्र, ये आपका north Africa, north east Africa का एक महत्वपूर्ण देश है, ठीक है। प्राचीन सभ्यताओं की अगर बात करें तो मिस्र की सभ्यता यानी मेसोपोटामिया की जो सभ्यता थी वो यही इजिप्टियन सिविलाइजेशन के नाम से जानी जाती है। ये पूरी तरह से अपना जो इंडियन सिविलाइजेशन था, वो इंडस सिविलाइजेशन था, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता, तो उसके समकक्ष है, उसके कंटेम्प्ररी थी, ठीक है। तो विश्व के प्राचीन सभ्यताओं में से एक है मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, जो कि नील नदी के किनारे डेवलप हुई थी। तो एग्जाम में पूछा जाता जा सकता है मिस्र की प्रमुख नदी कौन सी है? नील, हिंदी में बोलते हैं, अंग्रेजी में नाइले बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नाइले, जिसे मिस्र का वरदान भी कहा जाता है। Boon of Egypt, boon of Egypt मतलब पूरा इजिप्ट की जो सिविलाइजेशन थी इसी नदी के किनारे डेवलप हुई थी, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे ममीज़ हैं, ममीज़ मतलब समाधियाँ हैं, ठीक है। गीज़ा का पिरामिड भी है, जिसे बोलते हैं ना गीज़ा का पिरामिड, तो वो पिरामिड भी यहीं इजिप्ट में है। इसकी राजधानी क्या है? काहिरा। काहिरा हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं कायरो। कायरो क्या है? इसकी यहाँ की राजधानी है। यहाँ की करेंसी क्या है? इजिप्टियन पाउंड है। क्या है? इजिप्टियन पाउंड, ठीक है, इजिप्टियन पाउंड। और पूरा पूरा सहारा डेजर्ट का एक्सटेंशन है यहाँ पर। तो ये कुछ जोग्राफिकल, कुछ इकोनॉमिकल फीचर्स, कुछ हिस्टोरिकल एस्पेक्ट्स मैंने डिस्कस किए, वो याद रखिएगा। मिस्र की सभ्यता, इजिप्ट की, यहाँ की राजधानी काहिरा, ठीक है, और इसकी करेंसी क्या है? इजिप्टियन जो है पाउंड। समझ में आ रहा है? हाँ, अच्छा, एक और चीज़ जो कौन कौन से देशों में घिरा जो पीसीएस की पीएससी की तैयारी करते हैं, तो लीबिया, सूडान और क्या कहते हैं कि इधर से जो है आपका आ जाता है इजराइल। इजराइल, सूडान और लीबिया से घिरा हुआ है। इस अगर वो जो, जो है वाटर बॉडीज़ की बात करें तो इधर देखिए मेडिटेरेनियन सी है, यानी कि भूमध्य सागर, और इधर रेड सी। तो भूमध्य सागर और रेड सी को कनेक्ट करते हुए एक नहर बनाई गई थी जिसका नाम था सुएज, सुएज कैनाल, जो कि कब बना था? ये बना था 1860 में। कब बना था? 1860 में बना था। ब्रिटिश ब्रिटिश कंट्री ने बनाया था और इजिप्ट में बनाया था, ठीक है। तो ये क्या है, मेडिटेरियन सी और रेड सी को जोड़ता है और ये मिस्र से होकर जाता है। अक्सर चर्चा में रहता है, एग्जाम में पूछ सकता है सुएज कैनाल कहाँ बना है, तो इजिप्ट में बना है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको डिस्कस कर दिया। सातवां प्रश्न आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि मोहम्मद शमी भारत के लिए टेस्ट क्रिकेट में 200 विकेट हासिल करने वाले कौन से तेज गेंदबाज बन गए हैं? Mohammed Shami has become which number fast bowler to have 200 test wicket for India. आपको पता होना चाहिए शमी भारत के जो है एक प्रीमियर तेज गेंदबाज है और ऐसा करने वाले वो पांचवें भारत के तेज गेंदबाज बन। ध्यान दीजिए, अगर गेंदबाज पूछा जाएगा तो फिर इनसे ज़्यादा जो है हरभजन सिंह भी हैं, अनिल कुंबले भी हैं और आर अश्विन भी हैं, ठीक है, आर अश्विन, फिर रविंद्र जडेजा भी हैं, ठीक है। तो इतने सारे और भी हैं, स्पिनर्स हैं बट ये, ठीक है। अगर तेज गेंदबाज की बात करें तो फिफ्थ है। तो इनसे ऊपर कौन कौन है? सबसे ऊपर ग्रेट कपिल देव, जिनके ऊपर अभी मूवी बनी है तिरासी, ठीक है। कपिल देव जी के बाद जो दूसरे नंबर पे है जाहिर खान, जाहिर खान के बाद ईशांत शर्मा, ईशांत शर्मा के बाद हाल इनफैक्ट जाहिर खान और ईशांत शर्मा दोनों 311 विकेट ले चुके हैं। और उसके बाद 236 विकेट के साथ हैं कपिल देव सर, ओ श्रीनाथ, कपिल देव, जाहिर खान, ईशांत शर्मा और श्रीनाथ। श्रीनाथ के बाद ये पांचवें तेज गेंदबाज बन गए भारत के, ठीक है। ओ my God, अगला क्वेश्चन, एक मिनट पीछे चला गया। हाँ, नौवां क्वेश्चन, आठवां क्वेश्चन, अनुपम रे यूनाइटेड नेशन के किस संस्था के लिए भारत की तरफ से स्थायी राजदूत नियुक्त हुए हैं? Anupam Ray has become India's permanent representative for which United Nation body? United Nation Conference on Disarmament, ये डिसआर्मामेंट का मतलब निशस्त्रीकरण, आगे बताएंगे क्या काम करती है। United Nation Development Programme UNDP, United Nation Environment Programme UNEP, Sustainable Development for Social Network SDSN, तो किसके बने हैं? तो इसका सही आंसर क्या है? United Nation Conference on Disarmament. आइए देखते हैं न्यूज़ क्या है। देखिए ये है वरिष्ठ राजनयिक, राजनयिक मतलब जो फॉरेन सर्विस में काम करते हैं, अनुपम रे को बनाया गया है परमाणु संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का जो निशस्त्रीकरण, निशस्त्रीकरण पर यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस जो होता है वो एक बॉडी है, उसके लिए ये परमानेंट जो है एम्बेसडर बनाएंगे भारत की तरफ से, यानी भारत का पक्ष रखने के लिए इनको ऑफिशियली नॉमिनेट किया गया है। समझ में आ रहा है? निशस्त्रीकरण का मतलब क्या होता है? देखिए पूरी दुनिया में परमाणु बम बनाने की होड़ लगी, ठीक है, सेवेंटीज़ के आसपास। भारत ने भी परमाणु बम का विस्फोट करके दुनिया को बताया कि yes we are also in the list of nuclear state, ठीक है। पाकिस्तान ने भी फोड़ा, सब फोड़ रहे हैं। तो प्रश्न ये उठता है अगर सबके पास परमाणु बम रहेगा, कल को कहीं पर किसी कारण से युद्ध होता और किसी देश ने परमाणु बम सनक में आके चला दिया तो विश्व युद्ध होगा और विश्व युद्ध में पृथ्वी का सत्यानाश कर डालेंगे। तो जो है तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाए? देखिए, परमाणु बम होना बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि अगर आपके शत्रु के पास है और आपके पास नहीं है तो फिर क्या करेगा, वो डराता रहेगा आपके। इसलिए पावर बैलेंस करने के लिए परमाणु बम बनाया गया है, लेकिन है तो बम ही, ज़िंदगी तो देगा नहीं, ये करेगा ही नुकसान। तो ऐसे में भारत और जापान जैसे देशों ने क्या किया है, पर जापान आपको पता ही है दो दो परमाणु बम के आघात को झेल चुका है। इसलिए भारत और जापान जैसे देशों ने क्या किया कि पूरी दुनिया से परमाणु बम का खात्मा कर दिया जाए, और परमाणु बम के अलावा जितने और भी जो केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन है उन सबको समाप्त किया जाए। तो परमाणु निशस्त्रीकरण पर ध्यान केंद्रित करने के लिए जापान और भारत की पेशकश है कि पूरी दुनिया से परमाणु बम खत्म किया जाए। इसको लेकर यूनाइटेड नेशन में बीच बीच में बैठकें होती रहती है, लेकिन वो सब खाना पूर्ति की बात होती है। सब लोग मुंह पर बात कुछ और करते हैं और अंदर कुछ और करते हैं, क्योंकि हर हर देश क्या हो परमाणु बम बनाया जा रहा है। भारत भी बनाता है, पाकिस्तान भी बनाता है, चीन भी बनाता है, यूएस और रशिया ने भी बनाना बनाया है। तो लेकिन ये अच्छी पहल है कि हो सकता है देर सबेर सबको अकल आए और परमाणु बम नष्ट करे, सब नष्ट कर दे। जब पूरी दुनिया में परमाणु बम नहीं होगा और यूनाइटेड नेशन के नेतृत्व में ये तय की जाए कभी भी इस तरह के बम ना बनाया जाए, तो फिर क्या होगा, विश्व शांति की तरफ हम कदम बढ़ा सकेंगे। लेकिन ऐसा करना बड़ा ही मुश्किल होगा। तो इसी को लेकर भारत जो है पेशकश करता रहता है, और तो भारत का पक्ष रखने के लिए अनुपम रे नॉमिनेट हुए हैं। ठीक है, तो आज हम लोगों ने आठ क्वेश्चन डिस्कस किए, समझ में आया होगा। कहीं पर कोई डाउट हो जरूर कमेंट करिएगा जो है टेलीग्राम में मेरे पर्सनल। आज के लिए इतना ही। पीडीएफ हमेशा की तरह आपको टेली डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। थैंक यू ऑल, आपके दिन शुभ हो।